दोस्तों UPSI की 13 नवंबर की दूसरी शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका ऑथेंटिक क्वेश्चंस का यहाँ पर आप लोग आंसर देखेंगे और ये सारे क्वेश्चंस रियल क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम सेंटर से सीधे आपके लिए लेकर आया हूँ। तो दोस्तों इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और इसी तरीके से 12 तारीख के जितने भी क्वेश्चंस थे उसका PDF Telegram पर शेयर कर दिया गया है। 13 तारीख की पहली शिफ्ट का PDF भी टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, जिसको नहीं मिला है वो जाकर टेलीग्राम से ले सकते हैं। आज का जो सबसे पहला प्रश्न बना है जो कि एग्जाम में पूछा गया है, साइंस का क्वेश्चन हमें मिला है। साइंस का क्वेश्चन है कि एनीमिया रोग जो है ये किसकी वजह से होता है, तो इसमें ऑप्शंस हमें नहीं पता है। यहाँ पर ये विटामिन की कमी से होता है, विटामिन बी ट्वेल्व इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आपसे मिनरल्स दिए गए हैं तो आयरन की कमी से ये रोग होता है, तो मिनरल्स के केस में आयरन आंसर करेंगे, विटामिन के केस में आप बी ट्वेल्व आंसर करेंगे। इसके अलावा कई स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे कि सर क्या यूपी जीके से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो यूपी जीके से क्वेश्चंस ज़्यादा नहीं पूछे जा रहे हैं, मुश्किल से एक क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन ही पूछे जा रहे हैं। तो यूपी जीके बहुत ज़्यादा नहीं पूछी जा रही है, लेकिन हो सकता है आगे आने वाले शिफ्टों में यूपी जीके से भी क्वेश्चंस पूछे जाएं। इसके बाद में आप लोग देखेंगे एक आपका ये, आ, अलंकार है, ये पूछा गया है कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकार, बहुत ही आसान है और सभी लोग इसको जानते हैं, इसमें यमक अलंकार है, ठीक है। इसके अलावा जो पत्रिकाएं हैं, रचनाएं हैं, रचनाओं के जो सन हैं वो ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो पत्र कौन सी पत्रिका किसने लिखी है ये तो पूछा ही जा रहा है। इसके अलावा वो किस वर्ष में, जैसे कि सरस्वती पत्रिका का पूछा गया था पहली शिफ्ट में, तो वो 1900 वर्ष 1900 में लॉन्च करी गई थी। तो पत्रिकाओं, रचनाओं और इन सब के जो ईयर है वो भी पूछे जा रहे हैं। महाभियोग से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या है ये नहीं पता है। संविधान संशोधन से क्वेश्चंस कुछ ज़्यादा ही पूछे जा रहे हैं। तो अगर आपका आगे आने वाली शिफ्ट में एग्ज़ाम होने वाला है तो आप संविधान संशोधन को अच्छे से पढ़कर जाइए। जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सब ज़रूर से ज़रूर पढ़कर जाएं, क्योंकि जो टॉपिक आपको यहाँ से मिल रहा है, जैसे कि संविधान संशोधन मैंने आपको टॉपिक बता दिया, तो इसको आप लोग पढ़कर जाएंगे तो आपका आसान हो जाएगा पेपर। फिर उसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे साहित्यकार कौन थे, तो इसके ऑप्शंस नहीं पता है, जो भी ऑप्शंस होगा उसके हिसाब से आंसर कर पाएंगे। डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कवि कितना पढ़ा लिखा है, साहित्यकार कितना पढ़ा लिखा है, ये बता पाना थोड़ा मुश्किल है। महादेवी वर्मा की कुछ रचनाएं दी थी और उनके रचनाकार पूछे गए थे, आ, उनकी मतलब रचनाकार महादेवी वर्मा होगी। तो ये फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था रेरा का फुल फॉर्म क्या है, तो रेरा का फुल फॉर्म है रियल एस्टेट रेगुलरिटी अथॉरिटी।
इसके बाद में क्वेश्चन पूछा गया है कि महादेवी वर्मा को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, पहले दिन से लगातार ज्ञानपीठ पुरस्कार पर क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, इसको आप लोग रिवीजन कर लेना। तो महादेवी वर्मा को यामा कृति के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। कब दिया गया था? 1982 में इनको ये पुरस्कार दिया गया था। साथ ही साथ में वर्ष 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। वर्ष 2018 में ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया है, ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब इसके बाद में आगे चलते हैं। एक कथन दिया गया था, हिंदी नए चाल से ढल, में ढली, हिंदी नए चाल में ढली, तो ये कथन किसका है? तो ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का कथन है, एग्जाम में पूछा गया है। फिर उसके बाद में है वापसी किस विधा में रचित है? तो वापसी एक कहानी है जो कि एग्जाम में पूछा गया है, ये कहानी है जो कि एग्जाम में पूछा गया है। अपभ्रंश के भेद कितने होते हैं? तो अपभ्रंश के भेद जो होते हैं वो सात होते हैं। अपभ्रंश के सात भेद होते हैं। कुंडलिया छंद से एक क्वेश्चन था, एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं पता है। चिलिका लेक पूछा गया था। कैग से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, कैग से रिलेटेड। स्वीडन की कैपिटल क्या है? तो स्टॉकहोम इसकी कैपिटल हो जाएगी, एग्जाम में पूछा गया है। मैला आंचल, मैला आंचल के लेखक कौन है? तो आंसर हो जाएगा फनीस, फनीश्वर नाथ रेणु, फनीश्वर नाथ रेणु इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने मैला आंचल लिखा है। संचारी भाव की संख्या कितनी होती है? तो संचारी भाव की संख्या तैंतीस होती है, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। संचारी भाव की संख्या जो है ये तैंतीस होती है। फिर क्वेश्चन बनेगा कि सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? तो 1965 में जी शंकर कुरूप को ये पुरस्कार दिया गया है और अभी परसों के करंट अफेयर्स में मैंने आपको ये क्वेश्चन पढ़ाया भी है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार का ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग आंसर कर देंगे। UPSI में जो भी टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ उसको ज़रूर पढ़कर जाएं। फिर उसके बाद में क्वेश्चन है मूलाधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो पहले तो दो पॉइंट इसमें जान लीजिए। अभी रिसेंट में ये इस टाइप के क्वेश्चंस भी पूछे जा रहे हैं कि संविधान का कौन सा पार्ट कौन से देश से लिया गया है। तो मूल अधिकार जो है ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है और इसका वर्णन संविधान के भाग तीन में है, आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव में। फिर उसके बाद में है तालु से निकलने वाले शब्द कौन-कौन से हैं, तो उनमें से चार ऑप्शंस में से एक बताना था। एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं पता है, आप जानते हैं जैसा स्टूडेंट हमें बता रहे हैं बिल्कुल वैसा ही आपको एनालिसिस दिया जा रहा है। जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जितने भी दिन ये एनालिसिस चलेगा आपको सारे क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। उष्ण व्यंजन कौन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है।
इसके बाद में आता है भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? तो भूदान आंदोलन संत विनो विनोबा भावे के द्वारा 1951 में शुरू किया गया था। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? आंसर हो जाएगा इसके छह पार्ट होते हैं। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक। ये सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। हंस पत्रिका के संपादक कौन थे? पत्रिकाओं वाला क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछ रहा है, तो आप पत्रिका वाला जो टॉपिक है, पत्रिका वाला जो टॉपिक है, पत्रिका वाला जो टॉपिक है उसको रिवीजन कर लेना। तो ये प्रेम प्रेमचंद्र इसके संस्थापक हैं, ये पूछा गया है। हिंदी भाषा का प्रथम, हिंदी भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? तो पृथ्वीराज रासो को, पृथ्वीराज रासो को पहला प्रामाणिक ग्रंथ माना गया है हिंदी भाषा का। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नीला देवी, नीला देवी नाटक के रचयिता का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है ये नीला देवी नाटक के रचयिता हैं, एग्जाम में पूछा गया है। तो नीला देवी नाटक के रचयिता का नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र। इसके बाद में नदी का पर्यायवाची क्या है, ये एग्जाम में पूछा गया है। चूँकि इसके ऑप्शंस नहीं पता है तो नदी के पर्यायवाची हो सकता है तरिणी, स्रोत स्वीनी, सरिता, तटिनी, ये इसके प्रमुख पर्यायवाची शब्द हैं। छंद के भेद कितने होते हैं? तो छंद आपके चार भेद होते हैं। दोस्तों जैसे जैसे ये एग्ज़ाम हो रहा है, इसकी जो कंप्लीट पीडीएफ है, कंप्लीट इसका जो पीडीएफ है तीनों शिफ्टों का, पहली, दूसरी प्लस तीसरी, उसको हमारे टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया जा रहा है। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप हमारे चैनल को ज्वाइन करें और आपको हमारा चैनल मिलेगा, उसी पर आपको फ्री में पीडीएफ भी दिया जाएगा। तो यूपीएसआई एग्ज़ाम के एनालिसिस के लिए चैनल को ज्वाइन करें और यूपीएसआई एग्ज़ाम का पूरा एनालिसिस इस वीडियो में किया जाएगा।